Welcome dear viewer, आज का हमारा टॉपिक है Dusk by saki, जो कि एक शॉर्ट स्टोरी है। Dusk का मतलब होता है शाम का वो समय जब सूरज डूबने लगता है। हमारे ऑथर का नाम है Hector Hugh Munro, जिनका निक नेम Saki है। ये एक British writer है। उनका जन्म 18 दिसंबर 1870 को हुआ था। उनकी मृत्यु 14 नवंबर 1916 को हो गई थी। कहानी के कैरेक्टर्स हैं नॉर्मन गॉट्सबाई, एक यंग मैन और एक ओल्ड मैन, दोनों का नाम नहीं बताया गया है। नॉर्मन गॉट्सबाई, जिनकी एज 50 से 60 होगी, वो एक बेंच में पार्क में बैठे थे। Dusk का समय हो रहा था। वहाँ आते जाते लोगों को देख के लग रहा था कि वो लोग काफ़ी अपने ज़िंदगी में परेशानी से गुज़रे हैं, पर अभी कुछ पल निकाल के वो इस पार्क में अपने समय गुजारने आए हैं। उनके साथ एक और बूढ़ा आदमी बैठा था, वो कुछ सेवेंटी, सिक्सटी सेवेंटी का होगा। वो उसके फटे पुराने कपड़े थे। नॉर्मन गॉट्सबाई ने उसे इस तरीके से देखा कि उसे अच्छा नहीं लगा और वहाँ से उठ के चला गया। कुछ देर बाद एक आदमी आया और उसके पास आके बैठ गया। गॉट्सबाई ने उस लड़के से पूछा कि तुम कुछ अच्छे मूड में नहीं लगते हो। तो वो कहता है कि अगर आप मेरी जगह रहते तो आपका मूड भी कुछ ऐसा ही होता। और फिर वो अपनी कहानी शुरू करता है। मैं आज ही इस शहर में आया हूँ और पेटागोनन होटल में मुझे स्टे करना था। जब मैं होटल गया तो अनफॉर्चुनेटली उसका शटर बंद था और वहाँ सिनेमा चल रही थी। मेरे टैक्सी ड्राइवर ने मुझे रिकमेंड किया अगले होटल में चलने के लिए और मैं अगले होटल के लिए रवाना हो गया। इस होटल में आते ही मुझे नहाने की ज़रूरत पड़ी और वहाँ पर मैं होटल का साबुन यूज़ नहीं करता, इसलिए मैं उसे ख़रीदने के लिए दुकान आ गया। अब मैं होटल का नाम और उस तक जाने का रास्ता भी भूल चुका हूँ। फिर वो आदमी कहता है कि ये सब आपको ज़रूर एक मज़ाक लग रहा होगा। तो गॉट्सबाई कहता है नहीं, ऐसा मेरे साथ भी एक बार हो चुका है। फिर वो आदमी कहता है अगर मैं अपने जान पहचान वाले को लेटर भी लिखूँगा तो वो कल किसी को पहुँचेगी, अब रात भर मैं क्या करूँ। फिर गॉट्सबाई कहता है कि ज़रा मुझे वो साबुन की टिक्की दिखाना जो तुमने ख़रीदा था। तो वो अपने पॉकेट में ढूंढते हुए खड़ा हो जाता है और पैर पटकने लगता है और कहता है कि मैंने उसे भी कहीं गिरा दिया है। और ये कहते हुए वो मुंह लटकाते हुए वहाँ से चला जाता है। और जब वो चला जाता है तो गॉट्सबाई सोचता है कि कितना झूठा आदमी है, कितनी सफाई से झूठ कहता है। और फिर थोड़ी देर बाद जब वो बेंच के नीचे देखता है तो उसे एक साबुन का बार मिलता है। तो कह सोचता है कि मैंने बेकार ही उस पर शक किया और उसे वो साबुन की बार देने के लिए निकल जाता है।
कुछ देरी चलने के बाद उसे वो आदमी मिल जाता है और वो उस साबुन के बार में उसे कुछ पैसे डाल के दे देता है और कहता है कि अब इसे तुम मत भुलाना तो ज़्यादा अच्छा होगा। और फिर ये कहते हुए वो वहाँ से फिर अपने घर की ओर निकल जाता है और वो उसी पार्क और उसी बेंच से, उसी रास्ते से जाता है जहाँ पर वो बैठा था। तो फिर वो देखता है कि वहाँ पर वो जो बूढ़ा आदमी थोड़ी देर पहले उसके साथ बैठा था, वो वहाँ कुछ ढूंढ रहा है। गॉड्सबाई उससे पूछता है कि तुम क्या ढूंढ रहे हो? तो बूढ़ा आदमी कहता है कि मैं एक साबुन की टिक्की जो मेरी यहाँ गिरी थी उसे ढूंढ रहा हूँ। तब गॉट्सबाई को समझ आता है कि वो आदमी तो झूठ बोल रहा था जिसे वो साबुन पहुँचा के आया है। ये बताता है कि लोग किस तरीके से दूसरे आदमी से पैसे ऐंठने के लिए झूठ बोल देते हैं। ये शॉर्ट स्टोरी एक्चुअली में एक ड्रामा है जो एक थिएटर में परफॉर्म किया गया था।